Good evening friends, welcome back to my YouTube channel SHIKSHA COACHING CLASSES। जैसा कि 22 मार्च को एग्जाम हुआ SSC JE का टीयर फर्स्ट का, तो कट ऑफ क्या रहने वाली है, SAFE SCORE क्या रहेगा मैकेनिकल के छात्रों के लिए, इलेक्ट्रिकल के छात्रों के लिए और सिविल के छात्रों के लिए। सभी छात्र ध्यान दें, जैसा कि SSC, अ, हर साल कुछ ना कुछ नया ट्राई कर रही है, जैसा कि पेपर में भी कुछ चेंजिंग आ रही है, जैसे कि, अ, क्वेश्चन जो रेगुलर क्वेश्चन के बजाय अब करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आ रहे हैं जीके के पोर्शन में, साथ ही में जो रीजनिंग है मॉडरेट कर दी जा रही है, और प्लस मैथमेटिक्स हो या फिर आपका टेक्निकल हो उसमें भी कहीं ना कहीं क्वेश्चन आ रहे हैं, बट मॉडरेट लेवल का पेपर आ रहा है। तो उस केस में अब कट ऑफ क्या रहने वाली है मैकेनिकल की, इलेक्ट्रिकल की या सिविल की। तो देखिए मैं स्टेप बाय स्टेप बताता रहूँगा, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और सिविल। जनरल के लिए अगर मैं बात करूँ SAFE SCORE, जो प्रीलिम्स का कट ऑफ है, टीयर 1 का कट ऑफ है, जो SAFE SCORE उनके लिए रहेगा टीयर 2 में जाने के लिए। तो देखिए मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल का अगर जनरल में 150, 155 प्लस क्वेश्चन, 155 प्लस राउंड फिगर में 155 प्लस अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं तो टीयर 1 आपका क्वालिफाई हो जाएगा। सिविल के लिए 125 प्लस में टीयर 1 क्वालिफाई हो जाएगा। साथ ही मैं बता दूं कि ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के 150 प्लस हैं तो क्वालिफाई हो जाएगा। साथ ही बता दूं सिविल के लिए 115 प्लस हैं टीयर 1 में तो क्वालिफाई हो जाएगा। अगर हम बात कर लूँ एससी की, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के छात्रों के लिए तो 140 प्लस और सिविल के लिए 103 प्लस। और मैं एसटी के लिए अगर बात कर लूँ तो 135 प्लस मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के लिए 135 प्लस और सिविल में 100 प्लस। ये बिल्कुल कट ऑफ सटीक बनाई गई है, जैसे कि एनालिसिस लास्ट ईयर और प्लस 2-3 साल के जो एग्जाम हो रहे हैं उनके अकॉर्डिंग। तो देखिए कट ऑफ कहीं ना कहीं इसी के पास रहेगी, जैसा कि आपके साथ शेयर की गई है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।